मेरा नाम मयंक है और मेरा अड़सठवीं बीपीएससी से block S C S T welfare officer के पोस्ट पर चयन हुआ है।
हाँ।
बहुत ज़्यादा क्योंकि पढ़ना हमें वही है जो ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों को पढ़ना होता है, लेकिन सही डायरेक्शन में पढ़ना ज़रूरी है यहाँ पे।
पूरी परिवार को बहुत ख़ुशी है।
हम्म।
बच्चे ने मेहनत किया, वो रिज़ल्ट दिखाया सबके सामने।
हम्म।
और क्या बोलूँ, अगर बच्चे मेहनत करेंगे तो रिज़ल्ट तो देना ही है।
आप माता हैं, आपका सहयोग कैसा रहा इनके प्रति?
बच्चों पर केयर करना ज़रूरी रहता है। क्या कर रहे हैं बच्चे, आप कैसे डील कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को गार्जियन को ज़रूर देखना चाहिए। बच्चे पर ही सिर्फ़ अकेले बोझ मत लीजिए, थोड़ा आप भी केयर कीजिए। गार्जियन है तो देखिए कि बच्चा किस तरह से आपका तैयारी कर रहा है। अकेले उनको ही स्ट्रगल मत करने दीजिए, आप भी उनका हेल्प कीजिए, तब जाके बच्चे आगे बढ़ते हैं।
और सारा परिवार इस पर गर्व महसूस कर रहा है मेरा।
अगर हौसला हो कुछ कर गुजरने का तो कोई भी लक्ष्य को भेदा जा सकता है। एक कहावत है कि शिक्षा वह शेरनी का दूध है, जो पीता है वही दहाड़ता है। जो कारनामा रोहतास के लाल ने महज तेईस वर्ष के उम्र में किया है, उससे सारे लोग अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। और मैं बता दूं कि ये दलित समुदाय से आते हैं और जिस समुदाय से आते हैं समझ सकते हैं कि दलित समुदाय से होते भी हुए भी बीपीएससी अड़सठवीं में ये चयनित हुए हैं। क्या कहिएगा, सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई हो।
धन्यवाद धन्यवाद इस चीज़ के लिए। और मेरा नाम मयंक है और मेरा अड़सठवीं बीपीएससी से block S C S T welfare officer के पोस्ट पर चयन हुआ है और इस चीज़ का पूरा क्रेडिट मेरे दोस्तों को, मेरे परिवार को जाता है।
क्या क्या नाम है आपका? हाँ। अच्छा, शिक्षा के बारे में बात की जाए तो आपका शिक्षा दीक्षा कहाँ से मिला है?
आ, मेरे पापा इंडियन एयरफोर्स से रिटायर्ड है, तो मेरा एजुकेशन, स्कूलिंग एजुकेशन पूरे इंडिया से हुआ ट्रांसफ़र पॉलिसी की वजह से।
जी।
उसके बाद मैंने बीटेक किया एनआईटी जमशेदपुर से सिविल इंजीनियरिंग में, और 2021 में इंजीनियरिंग के बाद से मैं तैयारी में ही हूँ।
अच्छा, जो बीपीएससी की जो तैयारी कर रहे थे, ये कब से तैयारी कर रहे थे ताकि आपकी जो उम्र है महज तेईस वर्ष बताया जा रहा है आपके माता पिता के कहने के अकॉर्डिंग?
दो हज़ार इक्कीस के अंत से मैंने तैयारी स्टार्ट की थी, तो लगभग डेढ़ साल लगा है इस चीज़ को करने के लिए। और डेढ़ साल में मतलब उम्र ज़्यादा मायने नहीं रखता, जो तैयारी आप जिस जितने टाइम में कर रहे हैं उस टाइम में सही चीज़ और सही डायरेक्शन की तरफ बढ़िएगा तो उम्र इस चीज़ में बहुत ज़्यादा, क्योंकि पढ़ना हमें वही है जो ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों को पढ़ना होता है, लेकिन सही डायरेक्शन में पढ़ना ज़रूरी है यहाँ पे।
पढ़ाई लिखाई के बाद कोई ऐसा स्पोर्ट का जो है जो आप जिससे बहुत ज़्यादा प्रेरित होते हो, मतलब कोई खेल उल खेलते हो?
ऐसे फुटबॉल और क्रिकेट से थोड़ा इंटरेस्ट है, देखने में ही ज़्यादा, खेलने का तो वक्त नहीं मिलता था पढ़ाई के वक्त, तो इन्हीं के थोड़ा देख के ही वक्त गुजार लेते थे इससे, खेलने का टाइम तो नहीं था इस टाइम पे।
हम्म, हम्म। जिस समाज से आप हैं, दलित परिवार से उठकर इतनी बड़ी छलांग लगाना ये बहुत बड़ी चीज़ होती है।
बहुत सी सारी परेशानियाँ भी आया होगा, कैसे गुजरे इससे?
जी, इन सब का एक ही सॉल्यूशन है पढ़ाई। मैं मेरे जहाँ भी नंबर आए हर जगह मैं कि, किसी भी समाज का कोई भी हो मेरे मैं कोशिश करता था कि हमेशा मेरे नंबर सबसे ज़्यादा रहें। तो उस वजह से कभी किसी ने मेरे को नीची नज़रों से देख नहीं पाया और शायद वही उस मेहनत की वजह से ही आज हो पाया सिलेक्शन।
इनके माता पिता भी गौरवान्वित अपने आप को महसूस कर रहे हैं ताकि इनका जो बेटा है, जो रोहतास के लाल ने जो करनामा किया है, उसको लेकर पूरे शहर अपने आप को गर्ववान्वित महसूस कर रहा है। और इनके माता पिता देख सकते हैं कि मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, माता भी हैं, पिताजी भी हैं, चाचा हैं, चाची हैं, सारे लोग हैं, पूरी फैमिली है। क्या कहिएगा जिस तरह से आपके ये कौन लगते हैं?
हमारे छोटे भाई के बेटे हैं, हमारे भतीजे लगेंगे और इनके रिजल्ट से हम लोग बहुत गौरवान्वित हैं।
जी। हम्म।
हम लोग पूरे फैमिली में बहुत ही निचले स्तर से हम लोग मेहनत मजदूरी कर कर हमारे ये बड़े भैया हैं, हम लोग तीन भाई हैं और हम लोग तो बहुत खुश हैं। पूरे फैमिली इनके रिजल्ट से बहुत खुशी महसूस कर रहा है। जिस तरह का रिजल्ट इन्होंने दिया, आने वाले समय में हमारे यहाँ के और भी जो बच्चे हैं और भी आगे जाने का प्रयास करेंगे। एक हौसला बढ़ता है, अगर कोई बच्चा आगे बढ़ता है तो और भी बच्चों का हौसला बढ़ता है। हम लोग बहुत खुशी महसूस कर रहे हैं।
बीपीएससी अड़सठवीं का जो आपने एग्ज़ाम दिया है, जनरल से निकाले हैं या जो आपकी क्राइटेरिया थी उसी के अंतर्गत?
अ, मेरा जो मार्क्स था प्रीलिम्स का वो जनरल से था, लेकिन अभी मेंस का मार्क्स अभी आया नहीं है, मैं अभी डायरेक्ट रैंक आया, तो इसीलिए ये चीज़ मैं नहीं बता सकता हूँ। प्रीलिम्स का मार्क्स जो था वो जनरल से था।
मतलब जनरल में आप एग्ज़ाम दिए हैं?
नहीं, मेरा मार्क्स जनरल के मार्क्स से ज़्यादा था।
अच्छा, मा, जो मार्क्स था आपका।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
हाँ।
बाकी सीट तो सबका अपने कैटेगरी में ही अलॉट होता है।
आप पिताजी हैं, कैसा लग रहा है आपका बेटा इतना बड़ा छलांग लगा दिया है?
बहुत अच्छा लग रहा है, मगर कोशिश यही रहेगी कि और आगे जाए। एटलीस्ट यूपीएससी में ट्राई करे। अभी तो फर्स्ट इनिशियल स्टेज है तो आगे जाए यूपीएससी के लिए इसे टाइम मिलना चाहिए, मिलेगा भी।
हाँ।
एक आध साल इसको टाइम मिलेगा कि और आगे बढ़ो।
जिस समाज से आप लोग आते होंगे, काफ़ी आप लोगों ने भी फेस किया होगा, देखे होंगे कि किस तरह से जो गरीब समुदाय के लोग हैं, चाहे मतलब नौकरी लेना बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, इससे कैसे गुजरे आप?
कुछ नहीं सर, अगर आप एजुकेशन आपके पास है, पढ़ रहे हैं और परिवार का सपोर्ट है तो नौकरी सबके लिए है। अगर आप पढ़े लिखे हैं, लोग बोलते हैं कि इतनी बेरोज़गारी है, ये सरकार नौकरी नहीं, आप पढ़िए तो सही, आपके लिए तो नौकरी रखा हुआ है। अब आप ग्रेजुएशन कर लिए और कुछ जानते नहीं है, ए बी सी डी जानते नहीं और बोलेंगे कि नौकरी नहीं मिल रहा है, ये कोई मायने नहीं रखता है।
हम्म।
और रही बात हम लोगों के एजुकेशन में, तो सबसे बड़ा हाथ मेरे बड़े भाई का है।
फिर से मैं एक बार दोहराना चाहता हूं कि शिक्षा वह शेरनी का दूध होता है जो पीता है वही दहाड़ता है, और कोई भी लक्ष्य को भेदा जा सकता है आसानी से जिसके पास शिक्षा का भंडार हो। और पूरे पेरेंट्स खुश हैं, बड़े पापा हैं, क्या कहिएगा जिस तरह से आपका भतीजा ने करनामा किया है?
गर्व तो महसूस होता है।
भावुक मत होइए, कहिए।
हम यही कहना चाहेंगे कि ऐसे बच्चों को जो हमारे समाज को आगे दिशा में ले जा रहे हैं और सारा परिवार इस पर गर्व महसूस कर रहा है मेरा। और हम लोग यही चाहते हैं कि और बच्चे भी आगे बढ़ें।
जिस समाज से आते हैं ये भावुक हो गए, मतलब इनकी आंखों से आंसू छलक रही है और इन सब चीज़ों से लोगों को एक प्रेरणा लेना चाहिए। इसलिए कि देख सकते हैं ये लोग जिस समाज से आते हैं, मैं उसका फिर जिक्र नहीं करना चाहता हूँ, ये दलित समुदाय से लोग आते हैं और मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि इस मुकाम पर हैं ये केवल शिक्षा के बदौलत ही हैं। क्या कहिएगा जो बेटा ने आपका इस तरह का कारनामा किया है?
सभी परिवार को बहुत ख़ुशी है, बच्चे ने मेहनत किया, वो रिज़ल्ट दिखाया सबके सामने।
हम्म, हम्म।
और क्या बोलूँ, अगर बच्चे मेहनत करेंगे तो रिज़ल्ट तो देना ही है। समय के अनुसार उम्र के हिसाब से पढ़ने का जो इसका एज था, इसने वो कर दिखाया। पूरे परिवार में ख़ुशी है और आगे जाने का इसकी अभी इच्छा है। देखिए अगर आशीर्वाद।
अच्छा, माता पिता का, आप माता हैं, आपका सहयोग कैसा रहा इनके प्रति?
बच्चों पर केयर करना ज़रूरी रहता है। क्या कर रहे हैं बच्चे, आप कैसे डील कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को गार्जियन को ज़रूर देखना चाहिए। बच्चे पर ही सिर्फ़ अकेले बोझ मत लीजिए, थोड़ा आप भी केयर कीजिए। गार्जियन है तो देखिए कि बच्चा किस तरह से आपका तैयारी कर रहा है। अकेले उनको ही स्ट्रगल मत करने दीजिए, आप भी उनका हेल्प कीजिए, तब जाके बच्चे आगे बढ़ते हैं।
कहा जाता है लाइफ इज स्ट्रगल, संघर्ष ही जीवन है और संघर्ष से कोई भी मुकाम को हासिल किया जा सकता है। देख सकते हैं जिस समुदाय से आते हैं ये बहुत बड़ी कठिन चीज़ है, जिस समुदाय से आने के बाद भी इन्होंने इतना बड़ा कारनामा किया है जिस पर पूरा परिवार अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है और ऐसे में सारे लोगों को इनसे प्रेरणा और सीख लेना चाहिए। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।